ये यहाँ से कचरा नहीं उठता है, नालियों की सफाई नहीं होती है और बदबू आती रहती है। बेचारे गाड़ी घोड़े वाले स्लिप होके कई गिर जाते हैं, कई के हाथ पैरों में लग जाती है, किसी का सिर फूट जाता है। और सुअर मार मार के, कुत्ते बिल्ली मार मार के यहाँ पटक देते हैं। तीन तीन चार चार दिन तक कचरा नहीं उठता है।
आज आपसे सवाल पूछा गया था कि क्या कचरा प्रबंधन के क्षेत्र में नगर निगम नाकाम रहे हैं और पचहत्तर फीसदी लोगों को लगता है कि हाँ नगर निगम नाकाम है। हालाँकि 25 फीसदी फिर भी मानते हैं कि उम्मीद बाकी है। ऐसे हालात में इस नाकामी के सबब को कैसे मिटाया जा सकता है, जो तमका smart city का है वो कैसे बरकरार रखा जा सकेगा, सुझाव पर बात कर रहा हूँ। अजीत सिंह जी, सुझाव सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे क्योंकि एक बड़ा जिम्मा आप लोगों के कंधे पर होता है। संसाधनों की कमी है या फिर तालमेल ही गड़बड़ाया हुआ है, उसको बेहतर करेंगे तो रास्ता निकल जाएगा।
आ, हमारा भुगतान समय पर हो सबसे पहली चीज़, और मैं हर पूरे ठेकेदार वर्ग से
हम्म। आपको लगता है जयपुर के लिए संसाधन पूरे हैं?
बिल्कुल संसाधन पूरे हैं और पूरे मनोयोग के साथ में भुगतान होने के बाद में हर ठेकेदार पूरे पूरा मनोयोग के साथ में काम करेगा। और जो smart city परियोजना का जो प्रश्न चिन्ह लगा रहे हैं उस पर आप, मैं कहता हूं कि वो बिल्कुल साकार होगा। साथ साथ में आम व्यक्ति को भी अपनी सामाजिक सरोकार समझनी पड़ेगी और जहां कचरा पात्र लगे हैं वहां कचरा कच, कचरा पात्र में डाले और ठेकेदार हर वक्त उनको सहयोग करने के लिए तैयार है।
चलिए मैं सुशील जी आपका रुख कर रहा हूं, आपका सुझाव जानना चाहूंगा।
सर मेरा सुझाव है कि एक smart city smart city बार बार आ रही है, ये तो एक लिमिटेड क्षेत्र है smart city, तो उसी में जो कुछ भी होगा स्मार्ट उसी एरिया में होगा। बाकी जो एरिया आपके मेरे वाले एरिया है वो स्मार्ट कैसे बनेंगे भगवान जाने, उनमें कचरा ही टाइम पे नहीं उठता। मैं तो इन ठेकेदारों से ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, मेरा सुझाव है कि अब हड़ताल मत करना आप। अब हड़ताल करेगा तो अब की बार परिणाम भुगतना पड़ेगा।
चलिए ये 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 उम्मीद तो एक आम जयपुर का नागरिक भी कर रहा होगा, मैं इससे
मैं
नहीं, आप तालमेल बैठाते रहो अपना आराम
इत्तेफाक रखता हूँ।
मैं मैं विश्वास दिलाता हूं, मैं आपको आप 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 सबको विश्वास दिलाता हूं कि कचरा परिवहन कचरा परिवहन के
से, हमें आपत्ति नहीं है। तालमेल पहले ही बैठा लिया करो, भुगतान से पहले ही, भुगतान से पहले तालमेल बैठना चाहिए।
किस तालमेल की बात कर
ठेकेदारों की तरफ से
किस
रहे हो आप?
किसी भी तरीके की कोई समस्या आए उसके
तालमेल की ये कर रहे हैं मेरे को आज तक समझ में नहीं आया।
चलिए मैं
लिए व्यक्तिगत रूप से
ये बोले तालमेल की कमी नहीं।
आखिरी दौर में हम बहस में ना
हम जिम्मेदार हैं।
हाँ ये तालमेल नहीं है।
उलझे, सुशील जी हम बहस में ना उलझे। गुलाम नबी साहब, आप आपकी क्या राय है?
जनाब
आपका इतना लंबा तजुर्बा है जयपुर नगर निगम को देखते हुए, जयपुर को देखते हुए, आपको आ, बड़ी बीमारी क्या लगती है और उसका इलाज क्या है?
बड़ी बीमारी ये है साहब कि इनके यहाँ जो है मेयर का जो मामला है वो इनके मे हाँ नहीं, पहली बात तो देखो, इम्प्रेशन जो ख़राब होता है वो मेयर से ही ख़राब होता है।
आरोप छोड़िए, सुझाव बता दीजिए आखिरी दौर में हम लोग।
इनके समय बहुत अच्छा प्रिंसिपल था।
जो भी
सरकार और
मैं आऊंगा, आप आप जवाब दीजिएगा।
मेयर,
मुख्यमंत्री और मंत्री
आखिरी
अब आप अब आप सुन लो
दोनों कह रहे हैं इनका
दो मिनट है मान पंडित साहब,
अब आप सुन
आपका बहुत
आखिरी दो मिनट है।
नरक निगम है।
अच्छा प्रभाव था। ओहो,
अब अब आप सुन लो सुन लो
मान पंडित साहब आखिरी दो मिनट है, मैं आपको पूरा मौका दूँगा, जवाब दीजिएगा आप।
मैं मैं ये कहता हूँ कि सारे बोर्ड इनके, सारी समितियाँ इनकी, हमारा क्या था?
गुलाम नबी साहब। हम्म।
हमारा तो हम
आप तो ये बताइए कि Jaipur साफ़ कैसे हो सकता है?
Jaipur साहब जब हो सकता है कि हम लोग ईमानदारी से काम करें, हम भी उसमें शामिल हैं।
हम्म।
कोई हरिजनों से माल खा रहा है, कोई इंस्पेक्टरों से माल खा रहा है, कोई ठेकेदारों से।
तो कुल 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 मिला कुल मिलाकर आपको लगता है कि पार्षद अपनी ज़िम्मेदारी ठीक से नहीं निभा रहा, बाकी सब ठीक ठाक है।
हाँ बहुत बहुत परसेंटेज नहीं निभा रहे हैं, क्योंकि मजबूर हो जाते हैं, पार्टी के खिलाफ नहीं बोले, उसके खिलाफ नहीं बोले।
मान पंडित साहब हो सकता है आपके कार्यक्षेत्र से बाहर का मसला हो, लेकिन एक बीजेपी प्रतिनिधि के तौर पे अब आपसे समझना चाहूँगा, बोर्ड आपका है, मेयर आपका है, ऐसे हालात में Jaipur को साफ रखने की जो ज़िम्मेदारी है, सहरा है, वो भी आपके सिर पर ही बंधेगा।
मैं दो
ऐसे हालात में अगर पार्षदों को स्ट्रीमलाइन करना है ताकि सिस्टम पूरा ठीक से हो जाए, तो उसके लिए क्या काम किया जा रहा है?
सुशील जी ने कहा कि सरकार हमारी है, केंद्र सरकार हमारी है, बिल्कुल निश्चित तौर पे हमारी है।
हम्म।
और उसके लिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री ने भारत को देखा कि स्वस्थ भारत होना चाहिए, स्वच्छ होना चाहिए, सबका साथ सबका विकास का नारा, ऐसा ही सपना हमारे यशस्वी मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे जी ने भी देखा। और इसका परिणाम ये रहा कि सौ शहरों के, आप मेरी बात सुनेंगे नहीं तो समझ में नहीं आएगा।
और नाहटा साहब का भी विजन ऐसा ही बन जाए।
अभी कह रहे हैं आप मच्छी बाजार वाली बात, आप भी कह रहे थे वो बाजार से भी आ रहा। मैं आपको कुछ आंकड़े बताना चाहूँगा कि हमारे प्रधानमंत्री जी ने अमृत योजना के तहत सौ शहरों का शहरी विकास के लिए अट्ठानवे हजार करोड़ आज तक की किसी पूर्ववर्ती सरकारों ने नहीं दिया इतना बजट।
हम्म।
किस लिए? स्वस्थ भारत बनाने के लिए अट्ठानवे हजार करोड़, और उसमें से एक लाख से ऊपर की आबादी को इंफ्रास्ट्रक्चर व मूलभूत सुविधाएं उपलब्ध कराने की हमने जिम्मेदारी ले ली। पहली बार हिंदुस्तान में, पहली बार हिंदुस्तान में राजस्थान के यशस्वी मुख्यमंत्री के नेतृत्व में अट्ठावन लाख से अधिक शौचालय का निर्माण हुआ है। अट्ठावन लाख। जिस शहर में गंदगी फैलने के सबसे भारी बीमारी होती थी, जिससे कि प्रदूषण होता था वायु के मार्फत, जिसमें प्रॉब्लम होती थी, आंकड़े नहीं, ये आंकड़े सुनिए आप, आप सुनिए।
ये है आंकड़े जानते हैं दर्शक, मान पंडित साहब इन आंकड़ों से वाकिफ है दर्शक।
और अभी नगर निगम में आप सुनिए, आप मेरे सुझाव बताऊंगा मैं, आप सुनिए तो सही, आप बात नहीं समझेंगे तो कोई बात तक नहीं पहुंच पाएंगे।
मैं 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 अच्छी तरह वाकिफ हूं। मैं एक एक सवाल का एक जी सुझाव आए उसी पे बात करना चाह रहा हूं।
सत्रह हजार हमने टॉयलेट बनाने के लिए नगर निगम में फाइल फार्म कलेक्ट करे, और उसमें से Jaipur में सत्रह हजार फार्म आ चुके हैं हमारे पास, और चार हजार के लिए हमने फंड भी इशू कर दिया है।
Jaipur में बनेंगे?
चार हजार टॉयलेट जो छोटी बस्तियों में जहाँ लेट बात करने के लिए जगह नहीं है, उस फैमिली की नहीं है, उनके चार हजार का हमने फंड इशू कर दिया और वो काम चालू हो गया है।
जिन कच्ची बस्तियों को हटाने की बात हो रही है वहाँ
हम्म।
तीसरी सबसे बड़ी बात, आज तक Jaipur में कभी भी मशीनीकरण से कभी भी सफाई नहीं हुई, जितना भी कचरा रोड पे फैला रहता है, पॉलीथीन उड़ के जा रही है, हमने उसके लिए रोड स्वीपर हमने यहाँ
टाइल वो टाइलोट बन रहे हैं। कच्ची बस्ती मुक्त Jaipur बनाएँगे और वहाँ पहले हम टॉयलेट बनाएँगे। ये है।
पार्षदों को स्ट्रीमलाइन करने वाली बात आखिरी, क्योंकि तीस सेकंड बचे मेरे पास, तीस से जी।
व्यवस्था करी। नहीं, मैं मैं दो ही सेकंड में बात पूरी करना चाहूंगा। हम ये चाहते हैं कि जनप्रतिनिधि जो अन्य दलों से हैं और लेकिन जीतने के बाद वो एक जनता के सेवक के रूप में काम करना चाहिए उनको, और उस सेवक के रूप में सबसे बड़ी बात है कि अपने वार्ड की समस्याओं के मार्फत हमें मेयर को कहे या गिराज समिति को कहे, सफाई समिति को कहे, जिसको भी कहना है, एक समस्या का आप बात नहीं पहुंचाएंगे तो उसका समाधान नहीं हो सकता।
हम्म। हम्म।
और ऐसा भी आम जनता से भी चाहेंगे कि जिस तरीके से अवेयरनेस लाके वो अपने आसपास के कचरा डिपो या कचरा पात्र वहां तक कचरा पहुंचाएं तो निश्चित तौर पर यह होगा। तीसरी सबसे बड़ी बात कहूंगा कि आज तक जो जितना भी खर्चा नगर निगम की पूर्व सरकारों में होता है, जो पाँच साल तक हमने देखा है, उसमें कचरा लिफ्ट होता था, उसको वहाँ ले जाकर उसको जिस तरीके से जलाया जाता था या उसको
हम्म। हम्म।
चलिए कम से कम ये बात की जा सकती है कि हम स्मार्ट बन रहे हैं और स्मार्ट बनने की ये उम्मीद आप भी मत छोड़िए और मैं छोड़ने नहीं दूंगा।
डिस्ट्रॉय किया जाता था, उसमें उसमें इस तरीके के केमी बिल्कुल निश्चित तौर पर आने वाला समय राजस्थान नहीं पूरे हिंदुस्तान के लिए सौगात होगा। मैं मैं आपसे निवेदन करना चाहूँगा।
बिग फाइट लाइव में आज इतना ही। सभी मेहमानों का शुक्रिया अदा कर रहे हैं और आप सभी से इसी उम्मीद के साथ विदा ले रहे हैं कि आने वाला कल सभी के लिए आज से बेहतर साबित हो।
बिल्कुल।